हेलो फ्रेंड अज हम बनाएंगे पनीर लबापदार एकदम रेश्टोरोन स्टाइल घर पर एकदम आसान तरीके से घर में चीज अवेलेबल होती है उन सबी चीजों को यूज करके हम बनाएंगे होटिल की तरह पनीर लबापदार तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम कड़ाई लेंगे कड़ाई के अंदर हमने डाल दिया रिफाइन अब डालेंगे कुछ घड़े मसाले जीरा अब डालेंगे प्याज को हम हलका सब भूनेंगे अब डालेंगे हरी मिर्ची हरी मिर्च डालने के बाद आप डालेंगे टमाटर और डालेंगे काज्य इन सभी को अच्छे से रोष्ट करेंगे इस सब रोष्ट होने के बाद हम इसको साइड में करेंगे अब ठ्राइपन के अंदर डालेंगे पनीर पनीर को अच्छे से रोष्ट करेंगे रोष्ट करते समय डालेंगे हल्दी पाउडर लाल मिर्च पाउडर धनिया पाउ ताहिए अब डाले मसाले मसालों में लेढ़े देड़ी दीरमीश अब डालेंगे देड़ी मसाला और दालेंगे दोलेटी हल्दी और जो हमने ग्रेवी टीस के रखाता वह डालती है मसाले को हम अच्छे सी मिला लेंगे अब इसके अंदर डालेंगे थोड़ सा प्रेश आमूल क्रीम और अच्छे से पकने देंगे देख सकते हमारा जो पनीर लबाबदार जो है पंड कर रड़ी हो चुका है तो आभी से तरह पनीर लबाबदार पंड़ेंगे और हमें कमेंड बता है कैसे बना अगर वीडियो अच्छे लगी हो तो चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब दरू करें मिलते नेक्स वीडियो में